नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel competition boss पर और मैं हूं Nitesh. दोस्तों आज हम फिर से एक बहुत ही अच्छी नई भर्ती के बारे में बात करेंगे। यहां पदों की संख्या काफ़ी अच्छी है और खास करके बिल्कुल लोवेस्ट कैटेगरी जो स्टडीयल्स हैं उनके लिए ये वैकेंसी बहुत अच्छी है। यानी कि अगर आपने किया है टेंथ पास तो आपके लिए सरकारी नौकरी के दरवाजे बहुत ही जल्द खुलने जा रहे हैं। तो बस आप इतना सा करिए कि इस video को पूरा देखें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, video को लाइक भी कर दें। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं यहाँ एक और नई वैकेंसी की। वैकेंसी में जो स्टडी कैटेगरी रखी गई है वो बहुत ही लोवेस्ट रखी गई है, इसलिए मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स के लिए ये वैकेंसी काफ़ी अच्छी साबित हो सकती है। वैकेंसी में जो स्टडी का कैटेगरी रखी गई है वो केवल टेंथ पास के लिए रखी गई है, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये वैकेंसी ज़रूर उस चतुर्थ श्रेणी कैटेगरी की ही हो सकती है, क्योंकि इससे लोवेस्ट में कोई कैटेगरी जारी होना संभव नहीं हो पाता कई बार। तो यहाँ अपन जो बात कर रहे हैं वो बिल्कुल चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी की भर्ती के बारे में ही बात कर रहे हैं। पदों की संख्या भी यहाँ अच्छी खासी है, 2000 से अधिक पद हैं, यानी कि 2309 पदों की संख्या है। इस भर्ती की कुछ कहानी बड़ी अजीब रही, इस कारण आपको बेनिफिट उन लोगों को होगा जो इस बार टेंथ पास करेंगे या जो लास्ट ईयर टेंथ पास करके आए हैं। उससे पहले जो लोग रहे हैं उनको तो यहाँ बेनिफिट मिलने वाला ही है। एक्चुअल में हुआ क्या, मैं बात कर रहा हूं rajasthan high court में जो चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी की भर्ती निकली है उसके बारे में। ये वैकेंसी 2017 में निकली थी। फिर हुआ क्या कि इसके फॉर्म भी फिलअप करा लिए गए और पांच लाख दस हजार लोगों ने इसके आवेदन किए, लेकिन स्थितियां ऐसी बनी कि सरकार इस भर्ती को पूरा करा ही नहीं पाई। उसके कारण एक बार समझना जरूरी है। टेंथ पास के लिए भर्ती थी, आप सबको इस बारे में जानकारी है, ठीक है। हुआ ये कि इसमें जो चक्कर था वो कट ऑफ बनाने का था और कट ऑफ बनाने में प्रॉब्लम आने लगी। उसका कारण क्या, अलग-अलग बोर्ड के कैंडिडेट्स ने आवेदन किया था और साथ-साथ इसमें सीजीपीए का भी फंडा फंस गया। तो ऐसे में हुआ ये कि ना तो अधिकतम नंबर, अधिकतम अंक तय कर पाए और ना ही इसकी कोई मेरिट जारी हो पाई। इधर अभ्यर्थी जिन्होंने आवेदन किया था पांच लाख दस हजार ने, वो लगातार सरकार से मांग करते रहे, high court से भी मांग करते रहे कि उनका जो ये भर्ती का स्टेटस है वो जारी किया जाए, result जारी किया जाए, लेकिन ऐसा करने की जगह ये भर्ती कर दी गई है रद्द। अब मार्च के सेकंड वीक में ये भर्ती दोबारा से खुल रही है, यानी कि जिन लोगों ने आवेदन कर दिया है उन्हें आवेदन की जरूरत भी नहीं है, उनको फीस की जरूरत भी नहीं है। बाकी इसकी क्लियर गाइडलाइन अभी जारी होना बाकी है, लेकिन ये ये दो चीजें क्लियर है कि आपको कम से कम फीस तो नहीं भरनी पड़ेगी।
और अगर आप इस भर्ती प्रक्रिया में शामिल नहीं होना चाहेंगे और फीस आपकी भरी हुई है तो वो फीस भी आपको आपके अकाउंट में लौटा दी जाएगी। तो ये ये दो चीज़ें तो यहाँ क्लियर हैं। अब रही बात इसकी और शर्तों की, तो वो मैं आपको कुछ बता देता हूँ। देखिए, इसका एग्जाम होगा मार्च के दूसरे हफ्ता में, ये वैकेंसी रिवाइज होने वाली है। तेईस सौ नौ चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों की ये वैकेंसी रिवाइज होने वाली है। विभिन्न जिला न्यायालयों में ये पद थे जहां उनको भेजा जाना था नियुक्ति के बाद, ठीक है। तो मार्च के दूसरे वीक में ये वैकेंसी रिवाइज होने वाली है और इसमें एग्जाम होगा। एग्जाम के साथ साथ डॉक्यूमेंट चेक भी होंगे, तो डॉक्यूमेंट अपने संभाल लें और एग्जाम की तैयारी भी कर दें। टेंथ बेस चूंकि भर्ती है तो एग्जाम का जो लेवल है वो भी यही होगा। इसमें आपको अच्छे से जीके पे कमांड होनी चाहिए और साथ साथ आपको जो है अपने जो जनरल नॉलेज के साथ साथ जो सब्जेक्ट है उस पर भी कमांड होनी चाहिए, क्योंकि जनरल नॉलेज में भी आठ नौ सब्जेक्ट्स होते हैं, केवल जीके करंट जीके ही नहीं होता है। इसलिए मैंने सब्जेक्ट वाली बात यहाँ कही है। हिंदी आपको अच्छे से आनी चाहिए, ठीक है दोस्तों। तो ये अभी तक की भर्ती की स्थिति थी। तो दो कंटेंट ध्यान रखें, एक तो तेईस सौ नौ पद की जो भर्ती दो हज़ार सत्रह में निकाली गई थी और फरवरी दो हज़ार अठारह में जिसका आवेदन लिए गए थे, पाँच लाख दस हजार स्टूडेंट थे, ये भर्ती फिलहाल रद्द हो गई है। नए सिरे से आवेदन लिए जाएंगे, वो लिए जाएंगे मार्च के दूसरे सप्ताह में लिए जाने की संभावना है। हालांकि आचार संहिता अभी लग जाएगी मार्च के फर्स्ट वीक में ही, लेकिन फिर भी चूंकि भर्ती का मामला ये अटका हुआ है, पुराना है, तो इसमें अभी कुछ कह नहीं सकते कि क्या वाकई मार्च के दूसरे सप्ताह में भर्ती निकलेगी या चुनाव के बाद ही निकलेगी। इस बारे में अभी कुछ भी कहना क्लियर नहीं है, लेकिन जैसा कि रुझान सरकार की तरफ से आया है वो मैंने यहाँ आपको बता दिया है। तो दोस्तों, इस भर्ती के बारे में अगर आपको कोई जानकारी चाहिए तो वो जरिए कमेंट आप मुझसे पूछ सकते हैं। भर्ती के पूरे विज्ञापन का लिंक मैंने video में मैं डाल दूंगा, जैसे लिंक एक्टिव होगा वहां आपको इसकी जानकारी और भी डिटेल मिल जाएगी। अगर आपको video पसंद आए तो इसको लाइक करें, दोस्तों को शेयर कर दें। चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि इस तरह के वीडियोस मैं लगातार आपके लिए लाता रहता हूं। आज के लिए इस video में बस इतना ही। ऐसे ही किसी यूजफुल video में मैं आपको फिर मिलता हूं, तब तक के लिए नमस्कार।